हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और हम लेके आए हैं आज अर्थव्यवस्था से संबंधित सामान्य ज्ञान। आज की हमारी सीरीज ही चल रही है जिसमें हम पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन हर एक टॉपिक के करा रहे हैं, तो ये उसी सीरीज का एक हिस्सा है। तो शुरू करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो दोस्तों क्या है, नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध किसके पुनर्गठन से? कौन सी रिपोर्ट? नरसिम्हन रिपोर्ट का संबंध किसके पुनर्गठन से है? तो आप लोगों को बताना है इसका सही ऑप्शन क्या होने वाला है। क्या आयकर से है, बैंकिंग संस्थान से है, विक्रय कर से है या फिर बीमा से है? तो इसका सही जवाब दोस्तों क्या है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। इसका जो संबंध है वो आपका बैंकिंग क्षेत्र से है, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि सूरत में बनी वस्तुएं मुंबई या दिल्ली में बेची जाएं तो क्या कहलाएंगी? बताइए कौन सा व्यापार होगा उनके बीच। सूरत में, सूरत में जो बनती है वो मुंबई या दिल्ली में बेची जाती है तो क्या कहलाएगा? प्रादेशिक व्यापार, आंतरिक व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार या फिर मुक्त व्यापार। तो इसका सही ऑप्शन क्या है दोस्तों, इसको बोलेंगे हम प्रादेशिक व्यापार। क्यों? क्योंकि एक प्रदेश में बनी हुई वस्तु दूसरे प्रदेश में अगर बिक रही है, जैसे कि सूरत आपका गुजरात में है, मुंबई आपका कहाँ महाराष्ट्र में, दिल्ली तो खुद एक स्टेट है, तो वहाँ पे अगर कोई चीज़ सेल होती है तो वो प्रादेशिक व्यापार के अंतर्गत आएगी, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कृष्ण क्रांति का संबंध किससे है? तो कृष्ण क्रांति का संबंध जो है वो दोस्तों खनिज और तेल से है, खनिज और तेल उत्पादन से है, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के देशों के साथ भारत का सर्वाधिक आयात व्यापार है, बताना है। तो क्या पूर्वी यूरोप से या विकासशील देशों से या ओपीईसी या फिर ओ ई सी डी? तो ये क्या है, इसका सही ऑप्शन क्या है दोस्तों, ओ पी ई डी, यानी organisation for petroleum exporting countries, इसका सही फुल फॉर्म होता है, यानी कि जो देश पेट्रोलियम का उत्पादन करते हैं वहाँ से भारत का आयात अधिक होता है। तो सही ऑप्शन क्या है आपका, सी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रशेखरन समिति किससे संबंधित है? तो चंद्रशेखरन जो समिति है वो आपकी शेयरों से संबंधित है। क्या है, शेयरों से बोले तो जो शेयर मार्केट होती है उससे रिलेटेड आपकी ये समिति है, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कर सुधार समिति का अध्यक्ष, कर सुधार समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? बताइएगा कि कर सुधार समिति का अध्यक्ष है वो कौन है? राजा चेलैया हैं, प्रणब मुखर्जी हैं, के पी नरसिंह हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या है दोस्तों, राजा चेलैया हैं, ये इसके क्या हैं, अध्यक्ष हैं कर सुधार समिति के। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट जवाब। चलते हैं नेक्स्ट। ये रहा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? मतलब कृषि पर कृषि की जो जोतें होती हैं उन पर संतुति की थी कि इन पर भी कर लगाया जाए, सिफारिश की थी। तो वो कौन सी समिति थी? वो भी समिति, वो आपकी समिति कौन सी थी? वो दोस्तों राज समिति थी। कौन सी समिति थी दोस्तों? राज समिति थी, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी कौन सी है? अगर कोई वित्तीय मामला आ जाता है, कोई फाइनेंस से रिलेटेड कोई मामला आ जाता है, तो वो कौन निपटाता है? तो उसको फाइनेंस आयोग निपटाता है, यानी कि वित्त आयोग निपटाता है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? देश में चीनी मिलों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो इसके लिए आपको सीधा सीधा ऑप्शन मिलेगा महाराष्ट्र। अगर सबसे ज़्यादा चीनी उत्पादक राज्य बोला जाए तो वो आपका यूपी होगा, लेकिन अगर चीनी मिल की बात की जाए तो वो आपका महाराष्ट्र होगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का बिजली का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो भारत में जो बिजली सबसे ज़्यादा बनती है वो तापीय बिजली है, नाभिकीय है, सौर ऊर्जा, सौर बिजली है, पन बिजली है। तो भारत में जो बिजली बनती है सबसे ज़्यादा वो तापीय बिजली बनती है, यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में वाणिज्य ऊर्जा की कितना प्रतिशत पूर्ति कोयले से होती है? तो कितना प्रतिशत जो पूर्ति है वो कोयले से होती है? तो इसका सही ऑप्शन मुझे भी नहीं पता है, मैं भी इसमें कंफ्यूज हूँ, लेकिन मैं इसका सही आंसर क्या लगाऊं मुझे भी समझ नहीं आ रहा है। तो इसका एक बार देख लेते हैं क्या है सही ऑप्शन। देखते हैं दोस्तों इसका क्या है, सड़सठ। कितना परसेंट? सड़सठ परसेंट इसका सही ऑप्शन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? भारत में बेरोजगारी की किस्म पाई जाती है। भारत में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? तो भारत में आपकी चक्रीय बेरोजगारी भी है, ग्रामीण और अल्प बेरोजगार भी है। रोजगार यानी कि ग्रामीण में क्या है, बहुत कम कम रोजगार मिलता है। संरचनात्मक बेरोजगारी, ये सभी आपकी क्या है इसमें पाई जाती हैं, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्त। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? कृषि में मूलतः किस प्रकार की बेरोजगारी की प्रधानता देखने को मिलती है? तो कृषि में जो बेरोजगारी मिलती है दोस्तों वो आपको सबसे ज़्यादा मिलेगी अदृश्य बेरोजगारी। अदृश्य बेरोजगारी क्या होती है? हालांकि मैं बता देता हूँ, जैसे कि जहाँ पे दस लोगों का काम है वहाँ पे बीस लोग लगाए बैठे हो आप, खाली में लगे हैं, तो वही आपकी अदृश्य बेरोजगारी हो जाती है। इसका डिटेल में जब economics class चलाऊंगा तब समझा दूंगा। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? तो भारत में ग्रामीण क्षेत्रों में मौसमी बेरोजगारी भी पाई जाती है और आपकी अदृश्य बेरोजगारी भी पाई जाती है, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, दोनों ही पाई जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लास्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश में किस प्रकार की बेरोजगारी की समस्या बहुत गंभीर समस्या बनी हुई है? तो ये आपकी क्या है, ये आपकी है शिक्षित बेरोजगारी की समस्या, पढ़े लिखे लोगों की समस्या है कि वो बहुत बेरोजगार हैं पढ़े लिखे लोग, तो इसकी समस्या सबसे बड़ी है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। तो कैसे लगे आप लोगों को ये क्वेश्चन? अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो मिलते हैं किसी ऐसी ही वीडियो में ऐसे ही मकसद के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।